नवरात्र में कन्या पूजन का बहुत महत्व रहता है। हमारे नवरात्रे तभी संपूर्ण माने जाते हैं जब हम अपने घर बुला करके कन्याओं का पूजन करते हैं, उन्हें हम भोजन कराते हैं, हलवा पूड़ी खिलाते हैं, साथ में कुछ दान दक्षिणा देते हैं और कुछ फल देते हैं, मिठाई देते हैं और कुछ ना कुछ कन्याओं को प्रसन्न करने के लिए गिफ्ट ज़रूर दिया जाता है। तो आज मैं आपके साथ कुछ गिफ्ट आइडियाज़ शेयर कर रही हूँ कि आप कन्याओं को क्या-क्या दे सकते हैं। बाकी आप अपने बजट के अनुसार देखें तो देखिए, सबसे पहले ये आप इस तरीके के पैकेट्स बनवा सकते हैं और पंद्रह, बीस या पच्चीस रुपए का एक पैकेट बन जाता है ये। और साथ में बच्चों के लिए देखिए तरह तरह के कार्टून वाले ये की रिंग्स भी आ रहे हैं, आप लंच बॉक्स दे सकते हैं, ये पेंसिल्स का सेट आप दे सकते हैं। तो बच्चों के लिए स्टेशनरी की चीज़ें बहुत ज़्यादा ठीक रहती हैं, उनके यूज़ में भी आती हैं। ये देखिए किट है, बहुत सुंदर सी गोल्डन किट है, कैसी भी तरह तरह की आप किट दे सकते हैं। तो देखिए नवरात्रों में तो सारी शॉप्स पर ना बहुत सारी चीज़ें पहले से ही सज जाती हैं, तो ऐसे आप उन्हें यहाँ पर पानी की बॉटल दे सकते हैं और तरह तरह के टॉयज़ भी आप दे सकते हैं। वैसे यूज़ की जो चीज़ें होती हैं ना, जिन्हें कन्या यूज़ करती हैं, तो उससे हमें बहुत ज़्यादा पुण्य की प्राप्ति होती है। ऐसी वाटर बॉटल भी आप दे सकते हैं। तो जैसी भी क्षमता हो, जैसा भी आपका बजट हो, आप वो चीज़ यूज़ करने वाली चीज़ें ज़्यादा देते हैं ना तो वो ज़्यादा अच्छी रहती हैं। और यहाँ पर देखिए आप इस तरीके के बॉक्सेस भी दे सकते हैं, पेंसिल, और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये बलून जो बबल्स होते हैं ना, साबुन से बबल्स बनाते हैं, वो भी टॉय है, ये भी आप कन्याओं के गिफ्ट में दे सकते हैं। हमें कन्याओं को खुश करना होता है। और यहाँ पर देखिए बर्तनों के भी सेट मिलने लग गए हैं। इस यहाँ पर पूरे नौ प्लेट्स की ये सेट है और इस तरीके के सजे हुए थाल भी आप पूजा के दे सकते हैं और किचन में यूज़ होने वाले ये बर्तन भी आप दे सकते हैं। ये जो कन्या होती है ना, उनकी मम्मियाँ बहुत खुश हो जाती हैं जब कन्या ये गिफ्ट लेकर के जाती हैं, तो ऐसा भी आप दे सकते हैं। और बजट अपना आप देख लीजिएगा, जैसा भी हो वैसा आप ख़रीदें आप। तो ये देखिए सेट मिलने लग गए हैं, बारह बारह का भी सेट होता है और अच्छी क्वालिटी के भी प्लास्टिक के। वैसे जो भी आप, आप गिफ्ट दें, बेशक कम दें, छोटा दें, परंतु उसकी जो क्वालिटी है ना वो ऐसी होनी चाहिए कि वो यूज़ हो सके। तो अच्छी क्वालिटी के आप ऐसे बॉक्सेस भी दे सकते हैं, पूजा से संबंधित चीज़ें आप दे सकते हैं। और ऐसा नहीं है कि देखिए आप बहुत लो क्वालिटी का बच्चों को दे दें और वो घर जाते ही टूट जाए या फिर उसे उस वो यूज़ ही ना करे, तो वो वो हमारा दान जो है ना बेकार चला जाता है बिल्कुल। अगर हम कोई भी ऐसी चीज़ दे देते हैं तो अच्छी से अच्छी चीज़ हमें देनी चाहिए। आप बेशक बहुत ज़्यादा ना दें, तो आप चाहे तो पाँच कन्याओं को ही दे दें, तो अच्छी ही हमें वस्तुएं, जैसी चीज़ें हम खुद प्रयोग में लाते हैं देखिए वैसी ही हमें दान में देनी चाहिए। क्योंकि जब हम खुद के लिए चीज़ें खरीदने जाते हैं तो बेस्ट क्वालिटी देखते हैं, तो बॉक्सेस दे सकते हैं।
साथ में बच्चों के लिए ऐसी बहुत ही प्यारी प्यारी प्लेट्स आती हैं, कार्टून वाली, बहुत खुश हो जाती हैं कन्याएं छोटी छोटी। तो कन्या तीन से लेकर के दस वर्ष तक की कन्या आप जिमा सकते हैं। बहुत खुश होते हैं बच्चे ऐसे टिफ़िन्स और प्लेट्स को देख करके। देखिए कोई भक्तजन कह रहे थे कि प्लास्टिक ना दें, जब हमारे चारों ओर प्लास्टिक आ ही चुकी है और बिना उसके हम हम सर्वाइव नहीं कर पा रहे हैं तो देख देखिए बच्चे भी खुश रहते हैं। हाँ, पेंसिल बॉक्स होता है वो भी प्लास्टिक का होता है, तो आप दे सकते हैं, ऐसा कुछ नहीं है। और यहाँ पर इस तरीके की प्लेट्स भी आई हुई हैं, ये भी आप दे सकते हैं। और ये ये भी प्लेट्स ही हैं और सबके पीछे प्राइजेस पड़े हुए हैं, तो बहुत ही रीज़नेबल प्राइस में बहुत ये वाली जो क्वालिटी है बहुत अच्छी है। बच्चों के लिए ऐसे आप हेयर बैंड्स दे सकते हैं, बहुत ही प्यारे प्यारे हेयर बैंड्स मिल रहे हैं। और ये देखिए कितने सुंदर आप जो एक्सेसरीज़ होती है ना लड़कियों वाली, जो डेकोरेशन की होती हैं, कितने सुंदर सुंदर हेयर बैंड्स हैं फ्लावर वाले। तो सारे सेट बने हुए हैं, बारह बारह के सेट बने हुए हैं, आप ले सकते हैं। और बहुत अच्छे देखिए ये फ़ैन है, तो लड़कियों की जितनी भी चीज़ें होती हैं ना, बहुत ही प्यारी सी सुंदर सी सारी चीज़ें आप कुछ भी ले सकते हैं। एक सेट आप ले आइएगा, जो भी आपके बजट में रहता हो या जो भी आप देना चाहते हो। हेयर बैंड्स भी दे सकते हैं, हेयर रबड़ दे सकते हैं आप चाहें तो उन्हें जो क्वीन वाला आता है ना मुकुट जैसा, वो भी दे सकते हैं। टियारा दे सकते हैं, तरह तरह के टियारा भी आते हैं, बहुत सुंदर, लड़कियां बहुत सुंदर फील करती हैं। ये देखिए ये टियाराज हैं सुंदर से, तो किसी पार्टी फंक्शन में वो पहन सकती हैं। लड़कियों को ना पर्स बहुत पसंद होता है, बच्चियों को, तो आप छोटे छोटे पर्स दे सकते हैं। और ये देखिए कितने सुंदर से हेयर क्लिप्स हैं, हेयर क्लिप्स दे सकते हैं। और इनमें साइड से हेयर्स भी निकले हुए हैं और आप पर्स दे दीजिए उन्हें, तो जो वो उन्हें दक्षिणा मिलती है ना कन्या पूजन में, तो उसे इसमें कलेक्ट करके रख लेंगी। तो ऐसे आप तरह तरह के बहुत ही प्यारे प्यारे पर्स आपको मार्केट में मिल जाएंगे। तो यहाँ पर आप ले देख सकते हैं प्राइजेस इस शॉप पे पहले से ही डले हुए हैं। तो तरह तरह के पर्सेस भी यहाँ पर हैं और यहाँ पर पेंसिल बॉक्स भी हैं। और पेंसिल बॉक्स के साथ साथ में आप देखिए जो भी बच्चों की ना पढ़ाई लिखाई की चीज़ें होती हैं वो ज़्यादा यूज़फुल होती हैं। और लंच बॉक्सेस हैं, देखिए बहुत ही सुंदर सुंदर से लंच बॉक्सेस आप मार्केट में अवेलेबल हैं, आप दे सकते हैं। अगर आप प्लास्टिक का नहीं देना चाहते हैं तो आप स्टील का भी ला सकते हैं, ऐसा नहीं है। बट देखिए हम तो दे देते हैं, कन्याएं बहुत खुश हो जाती हैं, क्योंकि जो आजकल चल रहा होता है ना कन्याओं को भी वही चाहिए। ऐसा नहीं है कि वो पुराने टाइम का कुछ भी ले लेंगी। वाटर बॉटल आप दे सकते हैं कार्टून वाली, मिल्टन की और अच्छी क्वालिटी की भी आप दे सकते हैं, जो भी आ, मिल जाते हैं। तो ऐसे कुछ गिफ्ट आइडियाज़ हैं जो आप कन्या को दे सकते हैं। तो फ्रेंड्स आइडियाज़ तो बहुत सारे हैं, जब आप मार्केट में निकलेंगे तो आपको और बहुत सारे ऑप्शंस मिल जाएंगे। तो आप कन्याओं को देखिए बहुत सुंदर सी आप गुल्लक पिगी बैंक दे सकते हैं, सिपर दे सकते हैं, ज्योमेट्री बॉक्स भी आप दे सकते हैं। तो उम्मीद करती हूँ कि वीडियो आपके लिए बहुत ही यूज़फुल रहा होगा। वीडियो यूज़फुल लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और कमेंट बॉक्स में जय माता दी अवश्य लिखें। जय माता दी।